Hello friends, welcome to Gargi classes. आज डेट है 8 अक्टूबर 2020 और देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस से कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स आज अपन डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो ये वाला आर्टिकल बैक टू स्कूल्स 15 अक्टूबर से जो अभी तीन इंडस्ट्रीज़ मेनली रुकी हुई थी, एजुकेशन, एंटरटेनमेंट एंड हॉस्पिटैलिटी, उनको फिर से रिज्यूम करने की बात हो रही है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने इसके लिए क्लियर गाइडलाइंस भी डिक्लेयर कर दिया। अब स्टेट्स के ऊपर है कि वो किस तरीके से अब इस सेक्टर, इन इंडस्ट्रीज़ को भी रिवाइवल पे लेते हैं। और इस आर्टिकल को थोड़ा सा अपन जानने की कोशिश करेंगे कि अब किस तरीके की अप्रोच होनी चाहिए। ये आपके लिए कहीं ना कहीं केस स्टडी के पॉइंट ऑफ व्यू से काम में आ सकता है कि आप कहीं के डीएम हैं या फिर कहीं पे आप पोस्टेड हैं, अच्छी पोस्ट पे हैं, तो आपके सामने ये सिचुएशन आ गई कि पेंडेमिक है, पेंडेमिक से रिकवरी हो रही है, तो उसके बाद में आप किस तरीके से स्कूल्स को या फिर जो भी इंडस्ट्रीज़ को रिज्यूम करवाना चाह रहे हो, काम करवाना उनका फिर से रीस्टार्ट हो रहा है, तो आप क्या-क्या चीज़ों को ध्यान में रख करके फिर आगे बढ़ोगे। ठीक है, तो एजुकेशन के बारे में, एंटरटेनमेंट, हॉस्पिटैलिटी, इनको हम लीस्ट प्रायोरिटी पे रखेंगे। जो कोविड नाइन्टीन का जो पूरा सिनेरियो रहा ना कि सबसे पहले एग्रीकल्चर को तो आप कंटिन्यू रखो, क्योंकि एग्रीकल्चर अगर रुक गया तो खाना पीना नहीं बनेगा। ठीक है, फिर आप मैन्युफैक्चरिंग को स्टार्ट कर दो, फिर सर्विस सेक्टर को आप लीस्ट स्टार्ट करो। तो ये प्रोसेस अपने लिए कहीं ना कहीं हेल्पफुल हो सकता है। फिर ये वाला आर्टिकल तमिलनाडु की राजनीति है, ये क्रिकेट में कुछ चेंजेस लाने की बात है, आप देख लेना एक बार, देखना चाहो तो क्रिकेट में किस तरीके से बैट्समैन को ज़्यादा फेवर किया जा रहा है बॉलर्स की बजाय, वो सारी चीज़ें। ये कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड ही है, इसमें से कुछ पॉइंट्स हैं वो अपन एक्सट्रैक्ट करने की कोशिश करेंगे। ये वाला आर्टिकल अच्छा है, सोशल मीडिया को कैसे अकाउंटेबल बनाया जाए, किस तरीके से काम किया जाए, क्योंकि जो रिवेंज पॉर्न होती है ना, कि आप अभी किसी के साथ में रिलेशनशिप में हो फॉर एग्जांपल, और उनकी रिलेशनशिप में रहते हो, तो आप बिल्कुल क्लोज रिलेशनशिप को आप वीडियो शूट कर लेते हो उसका, या फिर फ़ोटोज़ पिक कर लेते हो जिसमें न्यूड फ़ोटोज़ भी होती हैं। अब होता क्या है उसके बाद में कि कॉन्फ्लिक्ट आ जाता है, दोनों के बीच में लड़ाई हो जाती है, डिस्प्यूट होता है, तो दोनों पार्टीज दूर हो जाती हैं। अब होता क्या है इसके बाद में, जो लड़का या फिर लड़की दोनों में से कोई भी रिवेंज लेने के लिए कि भाई तूने मेरे को धोखा दिया, या ब्लैकमेल करने के लिए वो अपनी या फिर दूसरी किस मतलब दूसरी पार्टी की जो न्यूड फोटोज़ हैं, वीडियोज़ हैं, उनको सोशल मीडिया पे पोस्ट कर देते हैं अपना बदला लेने के लिए। एग्जैक्टली ये चीज़ें थ्रू आउट वर्ल्ड हो रही हैं, जिसमें कोरिया का एक केस है, एक केस लंदन का है इस आर्टिकल में। तो इन चीज़ों को टैकल करने के लिए बहुत ज़्यादा एक, एक इमरजेंसी सी बन चुकी है इस टाइम पे, क्योंकि सोशल मीडिया में आप देखोगे फेसबुक तो चलो फिर भी कहीं ना कहीं अपनी अकाउंटेबिलिटी को इंश्योर करने के लिए कुछ ना कुछ काम करता रहता है कि कोई भी पोस्ट आ गई तो उनको डिलीट करना इस तरीके से। बाकी और जो प्लेटफॉर्म्स हैं जैसे ट्विटर हो गया या फिर इंस्टाग्राम हो गया या फिर ये व्हाट्सएप हो गया, यहाँ पर अभी तक भी कोई प्रोएक्टिव एक्शंस नहीं है, ना कोई अकाउंटेबिलिटी फिक्स की जा रही है।
इस आर्टिकल को अपन थोड़ा और अच्छे से जानने की कोशिश करेंगे, ब्रीफिंग मैंने आपको दी है थोड़ी। नेक्स्ट पेज पे ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड एक कॉन्फ्रेंस राइज 2020, जिसमें इंटरनेशनल लेवल के डिफरेंट लीडर्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बेस्ड अभी प्रीलिम्स में क्वेश्चन भी था कि कहाँ कहाँ पर यूज़ हो सकता है, तो यहाँ पर उन्हीं एप्लीकेशंस को अपन देखेंगे कहाँ कहाँ और किस तरीके से यूज़ हो सकता है। ये आर्टिकल है। एक ये है रीथिंकिंग द ट्रेड ऑफ. अभी हमारे यहाँ पर इन्फ्लेशन बढ़ रही है और ग्रोथ रेट है वो डाउन है, तो ये जो सिचुएशन है जिसको स्टैगफ्लेशन बोला जाता है कि भाई एम्प्लॉयमेंट तो आप क्रिएट नहीं कर पा रहे हो और दूसरा आपकी इन्फ्लेशन लगातार बढ़ती जा रही है, तो आप कैसे टारगेट करोगे इसको। तो यहाँ पर राइटर जो है वो कह रहे हैं कि आरबीआई जो अभी कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स सीपीआई, इस पर भी क्वेश्चन था प्रीलिम्स में अब की बार। देखो इशू बेस्ड क्वेश्चन कैसे आते हैं आजकल, मतलब इसमें 2020 में तो कम से कम बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे थे जो इशू बेस्ड थे, इवेंट बेस्ड नहीं थे। इवेंट बेस्ड तो कुछ पूछा ही नहीं था। अब की बार तो इशू बेस्ड, एमएसपी पे बेस्ड क्वेश्चन था, तो वो भी इशू को ही आपने समझा है ढंग से तो आप अप्रोच कर सकते हो। आरबीआई जो इन्फ्लेशन टारगेटिंग करती है उसमें भी इशू बेस्ड ही था कि सीपीआई बेस्ड टारगेटिंग होने लग गई है और सीपीआई जो है वो सर्विस को कंसिडर करता है, डब्ल्यूपीआई नहीं कंसिडर करता। ये चा-, तीन चार स्टेटमेंट पे बेस्ड था। पर अगर आपको कॉन्सेप्ट जब तक क्लियर नहीं होगा ना कि सीपीआई क्या होता है, डब्ल्यूपीआई क्या होता है, कौन किसको कितना कंसिडर करता है, किसका वेटेज किसमें ज़्यादा है, और आरबीआई ने अभी क्या चेंजेस किए हैं जब से मॉनेटरी पॉलिसी स्टैब्लिश हुई है 2016 से लेके अब तक, तो उन चीज़ों को टैकल करना मुश्किल हो जाता है फिर। ओके, तो ये आर्टिकल भी अपन देखेंगे। तो इस पेज से ये पॉलिटिकल है, ये दोनों आर्टिकल अच्छे से अपन डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बैक टू स्कूल्स, इसमें यह कंट्री वाइड शट, शटडाउन लगा था, लॉकडाउन अपन जिसको बोल रहे हैं कंटिन्यूसली, तो वो अभी जा कर के स्कूल्स के लिए कहीं ना कहीं अब ख़त्म होगा जब अक्टूबर 15 को सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक अपने इन प्रिंसिपल अप्रूवल दे दिया कि अक्टूबर 15 से आप स्टार्ट कर सकते हो, स्कूल्स में आप बिठा सकते हो। अब ये अपने आप में एक इम्पोर्टेंट स्टेप है, एक इम्पोर्टेंट शुरुआत है इस पूरे ब्रेक के बाद में। अब जो सारी जिम्मेदारी है वो स्टेट्स पे चली जाती है कि वो किस तरीके से क्लासरूम्स को रीओपन करते हैं और क्या-क्या वहाँ पर गाइडलाइंस वहाँ पर इम्प्लीमेंट की जाती है। स्कूल्स किस रीजन में ओपन होंगी, चिल्ड्रंस जो हैं उनको किस किन चीज़ों को फॉलो करने के लिए कहा जाएगा, जो कम्युनिटी है या फिर जो पेरेंट्स हैं, टीचर्स हैं, उनको क्या गाइडलाइन दी जाएगी, वो सारी चीज़ें अभी फाइनलाइज होना बाकी है। अपन देख सकते हैं कि प्रीवियस पूरा जो लॉकडाउन पीरियड रहा तो इसमें जो प्रिविलेज सेक्शन जो थे, जिनके पास में फैसिलिटीज़ अवेलेबल थी जैसे कि डिजिटल डिवाइसेस, तो उन लोगों को तो देखो पूरा फ़ायदा हुआ है एजुकेशन का, कैसे जैसे करके उनकी एजुकेशन कंटिन्यूसली बनी रही। बट दूसरी तरफ दूसरे सेक्शंस की बात करें जो गरीब हैं या फिर रूरल रीजन में जो लोग रहते हैं, वहाँ पर आप देखो तो उन लोगों को इतनी फैसिलिटीज़ नहीं मिल पाई है।
ठीक है, दूसरी चीज़ अगर अपन देखें तो जेंडर, क्लास, कास्ट, ये जो रिस्क है इसका पूरा का पूरा सामना करना पड़ा है अभी जो प्रीवियस लॉकडाउन रहा है। जैसे कि किसी घर में दो बच्चे हैं, एक लड़की है एक लड़का है, तो अगर फ़ोन, मोबाइल फ़ोन एक है तो प्रायोरिटी लड़के को देंगे कि भाई लड़का पढ़ेगा पहले, तो फिर बाद में क्लास लेना। ऐसे ही क्लास वाइज देखोगे तो अमीर, अमीरों के जो बच्चे हैं उनके यहाँ पर ब्रॉडबैंड कनेक्शन है, तो गरीब के घर में एक ब्रॉडबैंड कनेक्शन होना तो दूर, लाइट तक फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है जिससे कि वो मोबाइल चार्ज कर सके। इसी तरीके से कास्ट में भी आप देखोगे डाउन ट्रोडन सेक्शन जो हैं, एस सी एस टीज़ हैं, उनमें से कुछ सेक्शन तो चलो ठीक है कि वेल, वेल ऑफ हो गए, अच्छी खासी पोजीशन में आ गए इकोनॉमिकली, बट मैक्सिमम अभी भी कहीं ना कहीं वहाँ पर बहुत सारी परेशानियों का सामना कर रहे हैं। तो ये जो हमारा जो वल्नरेबिलिटी का जो सेक्शन है ना, वो बहुत ज़्यादा परेशानियों का सामना करता हुआ दिखाई दिया। दूसरी तरफ जब स्कूल काम करती रहती हैं उस टाइम पे बच्चों को एक सेफ्टी नेट मिलता है, उनको पढ़ाई करने का मौका मिलता है, उनको मिड डे मील मिलता है, उनको डेली वेजेस के लिए काम नहीं करना पड़ता, चाइल्ड मैरिज के लिए प्रेशराइज नहीं होना पड़ता उनको कि बच्चे की शादी कर दो भाई, हो गई बहुत हो गई। अभी आठ महीने में कितनी ग्रेव सिचुएशन बनी होगी वो बच्चे खुद ही जानते हैं। दूसरा, घर में पैसा नहीं है या फिर डेली जो मिड डे मील से उनको खाना मिलता था, पेट भर लेते थे वो अच्छे से, तो वो अगर खाना नहीं मिलता तो अब वो डेली वेज लेबर में काम करना, चाइल्ड लेबर में काम करना शुरू कर गए। तो कहने का मतलब ये है कि माल नरिशमेंट को भी कंट्रोल करने में स्कूलिंग का कितना इंपॉर्टेंट रोल होने लग गया था जब से I C D S, integrated child development scheme जब से शुरू हुई है तब से। तो अभी ये जो रिवाइवल है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अच्छा है। दूसरा अपन देखें जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं इनका रोल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है along with local administration and communities, क्योंकि अभी उनको ये देखना है कि कोरोना के जो केसेस हैं वो कितने हैं, क्योंकि कुछ सिटीज़ ऐसी है जहाँ पर अभी भी केसेस लगातार आते जा रहे हैं, तो वहाँ पर स्कूल्स को अगर एक बार ना भी ओपन करें तो कोई इशू नहीं है। रीज़न बीइंग कि health is prime target to get achieved, ठीक है, तो उसको अपने को कैसे भी अपहेल्ड करना है, तो उस केस में स्टेट गवर्नमेंट और लोकल एडमिनिस्ट्रेशन को थोड़ा सा कॉशियस रहने की ज़रूरत है। फिर दूसरा केस आ जाता है कि जैसे रूरल रीजन है या फिर डिस्ट्रिक्ट्स हैं जहाँ पर वायरस ज़्यादा कोई परेशानी का कारण नहीं है, तो टीचर्स और कम्युनिटी लीडर्स को आप अच्छे से टारगेट करो और उनको अभी तक का जितना एक्सपीरियंस रहा है उनको आप गाइडलाइन दो, ट्रेनिंग प्रोवाइड करो और ये देखो कि कौन से स्टूडेंट्स को पहले बुलाना है। जैसे कि ओल्डेस्ट स्टूडेंट्स को पहले बुलाना है जिनके पास में एक्सपीरियंस भी है, स्कूल की बात भी मानते हैं, एनवायरनमेंट को भी समझते हैं, उनको आप पहले बुलाओ। फिर उसके बाद में क्लासरूम्स जो हैं वहाँ आप सोशल डिस्टेंसिंग को भी मेंटेन करो, क्योंकि मेन जो टारगेट है कोविड नाइन्टीन फैलना भी नहीं चाहिए और पढ़ाई भी अच्छे से होनी चाहिए। तो जो हैबिट है सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना, हैंड वॉशिंग का जो है हैबिट है, हाइजीन को आप एनफोर्स करना चाह रहे हो, वो चीज़ें हमें डेफिनेटली करनी ही चाहिए ग्राउंड लेवल पे। ओके, इसके अलावा अपन पेंटिंग्स बना करके भी उनको टारगेट कर सकते हैं। तो पॉइंट यहाँ पे ये निकल के आ रहा है कि क्लासरूम्स ओपन हो रहे हैं तो देखो ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम तो ऑलरेडी काम कर रहा है, पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम, तो बच्चों को कैसे आप सेफली ला सकते हो स्कूल्स तक और कहाँ कैसे वापस घर पे छोड़ सकते हो, तो इनके लिए प्रोटोकॉल्स हमें फाइनलाइज करने की ज़रूरत है एज सून एज पॉसिबल, क्योंकि पंद्रह तारीख अब ज़्यादा दूर नहीं है। सेंटर ने अपनी तरफ से बहुत ही बढ़िया काम किया है कि आप रिगरस टेस्टिंग करो, एग्ज़ाम और अप्रेजल ये जो होते रहते हैं ना, अभी रिसेंटली अपन ने देखा बहुत सारे आर्टिकल्स आए थे कि एजुकेशन में रोट लर्निंग ज़्यादा प्रमोट हो रही है, जैसे कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ट्वेंटी ट्वेंटी अभी आई तो उसमें भी ये चीज़ थी कि रोट लर्निंग को हमें चेंज करना है, हमें लर्निंग में डिसरप्शन लेकर के आना है। तो उस चीज़ के लिए अब सेंटर ने रिलैक्सेशन भी दिया है कि भाई अब आपको ज़्यादा प्रेशर में आने की ज़रूरत नहीं है कि एग्ज़ाम है या फिर टेस्टिंग है या फिर अप्रेजल तभी होगा जब आप कोई रिजल्ट दोगे, डेटा दोगे कलेक्शन में। टीचर तो बेचारे डेटा कलेक्शन में लग जाते हैं इस केस, इस चक्कर में। तो टीचर्स को कहीं ना कहीं इनिशिएटिव लेने की ज़रूरत है और टीचर्स ने इनिशिएटिव लिए भी थे लॉकडाउन के टाइम पे, जब उन्होंने ऑनलाइन क्लासेस ली, उन्होंने अलग-अलग तरीके से बच्चों के साथ इंटरेक्शन किया, एक डिसेंट्रलाइज्ड अप्रोच थी। वहाँ पर कोई स्कूल का मैनेजमेंट सिर पे नहीं बैठा था कि भाई आपको ऐसा ही करना है, ठीक है। तो डिसेंट्रलाइज्ड अप्रोच तो हमेशा से अच्छे से परफॉर्म करती है ही। तो क्लासरूम्स के टाइम पे अभी ये पेंडेमिक का टाइम भी है, क्लासरूम्स भी है, वहाँ पर भी एक ऑटोनॉमी और एक तरीके से सिलेबस से रिलेटेड जो स्ट्रेस है उससे थोड़ा सा फ्री मिलना चाहिए, जिससे कि इंडिविजुअल चाइल्ड जो है वो अपनी ज़रूरतों को पूरा कर सके। क्योंकि देखो सिलेबस को अगर पूरा कराने के चक्कर में लग गए तो जिन लोगों ने अभी तक सिलेबस के हिसाब से ऑनलाइन क्लासेस ले ली वो तो बेनिफिट में रह गए, और जो लोग क्लासेस ले ही नहीं पाए वो तो डिसएडवांटेज रह गए ना। तो इसलिए इन चीज़ों का ध्यान रखने की हमें ज़रूरत है। नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं। यह आर्टिकल है ग्लोबल क्राइसिस लोकल रिस्पॉन्स। अभी कोविड नाइन्टीन का इंडिया में मोर्टेलिटी रेट देखा जाए तो according to the government data that is one point five five percent. जितने केसेज आ रहे हैं उनमें से वन पॉइंट फाइव फाइव परसेंट की डेथ हो रही है, और टारगेट ये है गवर्नमेंट का कि इसको हम एक परसेंट से भी नीचे लेकर के आएंगे। बट लैंसेट का एक पेपर रिलीज हुआ है जिसमें कहीं ना कहीं एक कंसर्न शो किया गया है और उस पेपर का नाम है the danger of false optimism, कि आप जिस तरीके से अपने आप को अप्रिशिएट कर रहे हो कि हमने बहुत अच्छे से परफॉर्म किया है, तो उसका कहीं ना कहीं डेंजर भी है कि आने वाले टाइम पे आपको और भी ज़्यादा ग्रेव सिचुएशन का सामना करना पड़ेगा। आप अभी वन पॉइंट फाइव फाइव बोल रहे हो, वो रियलिटी में कुछ और ही है।
अब यहाँ पर बता रहे हैं राइटर कि एशियन कंट्रीज़ का एक्सपीरियंस जो है वो कोविड नाइन्टीन के केस में मोर्टेलिटी मतलब डेथ रेट बहुत ही कम रही है as compare to Europe. Initially Spain और फ्रांस की अगर बात की जाए तो वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा मोर्टेलिटी रेट आई थी, तो उसकी वजह से कहीं ना कहीं एक डर बैठा था। फिर उसके बाद में आप देखोगे तो डेथ रेट का जो इम्पोर्टेंट सेगमेंट रहा उसमें क्या क्या था, एक तो एज, एक कोमॉर्बिडिटी कोमॉर्बिडिटीज़ जैसे कि किसी के डायबिटीज़ हो, हाइपरटेंशन हो, स्मोकिंग से कोई प्रॉब्लम चल रही हो, लंग्स उसके डैमेज हो। इसके अलावा अपन देख सकते हैं जो केयर प्रोवाइडर्स थे उनको भी इफेक्ट कहीं ना कहीं ज़्यादा हो रहा था। फिफ्टीन परसेंट तक के केसेस केयर प्रोवाइडर्स के ही हैं जो लोग ट्रीटमेंट दे रहे हैं लोगों को। इसी तरीके से अगर अपन देखें तो मेल जो है वो कहीं ना कहीं एडवांस्ड एज के ऊपर ज़्यादा परेशानियों का सामना करता हुआ दिखाई देता है, जैसे कि डायबिटीज़ हो गया, हाइपरटेंशन हो गया, क्रॉनिक रेस्पिरेटरी डिजीज़ हो गई, कैंसर हो गया। इन बीमारियों की वजह से उनके अगर कोविड नाइन्टीन हो गया तो उस केस में डेथ होना वो देखा गया इटली में। तो कहने का मतलब यहाँ पर पॉइंट इतना सारा मेन कि जिनके ऑलरेडी कोई बीमारी हो, जिनकी एज ज़्यादा हो और या फिर वो हेल्थ केयर वर्कर्स हों जो बहुत से पेशेंट्स को डील करते हैं, अलग-अलग लोगों से मिलते हैं, तो इन केसेस में ज़्यादा मोर्टेलिटी या केसेस का इन्फेक्शन ज़्यादा और इन्फेक्शन के अंदर भी मोर्टेलिटी उन्हीं की ज़्यादा देखी गई। बट डब्ल्यू एच ओ ने अभी सोलह अप्रैल को एक चीज़ बोली थी, उसमें ये कहा था कि कोविड नाइन्टीन से डेथ को अगर अपन डिफाइन करें तो उसमें एक पर्पज़ रहता है कि हम सर्विलांस कर रहे हैं कि एक्चुअल में इस बीमारी से कितना हमें लॉस हो रहा है लाइफ्स का। ओके, तो उस केस में ये देखना ज़रूरी होता है कि उन पेशेंट्स की डेथ जो है वो कोविड से हो रही है या ऑलरेडी किसी और एग्जिस्टिंग बीमारी से हो रही है। जैसे कि मान लो ट्रॉमा, किसी के एंजाइटी है या किसी और कोई ऑलरेडी स्ट्रेस में है, या फिर कोविड नाइन्टीन से जो डेथ हो रही है उसको हम ये नहीं कहेंगे कि वो कैंसर से मरा है, चाहे उसके कैंसर की वजह से वो परेशान था, बट उसका जो इफ़ेक्ट जो मेन आया वो कोविड नाइन्टीन की वजह से डेथ हो गई उसकी। तो कहने का मतलब ये है कि डब्ल्यू एच ओ ने ये कहा कि आप रिव्यू करो अपने लोकल लेवल पे कि भाई रियल में ये कोविड नाइन्टीन की वजह से डेथ्स हो रही हैं या फिर जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग बीमारियां थी, जो कोमॉर्बिडिटीज़ ऑलरेडी थी, जैसे कैंसर हो गया, ट्रॉमा हो गया, स्ट्रेस हो गया, एंजाइटी हो गई या हाइपरटेंशन हो गया, या जो रेस्पिरेटरी से रिलेटेड कॉम्प्लेक्सिटीज़ का सामना कर रहा था कोई पेशेंट, या उसकी वजह से हुआ, तो इसके लिए हमें रिव्यू करना पड़ेगा। तो बहुत सारे स्टेट्स ने एक्सपर्ट कमेटी स्टैब्लिश की री एग्जामाइन करने के लिए कि वाकई में कोविड नाइन्टीन से कितनी डेथ हुई। तो आप देखोगे कि National Bureau of Economic Research, ये एक private non profit research organisation है, उसने अपना काम किया और एज स्पेसिफिक डिटेल आउट की करने की कोशिश की कि कैसे कोविड नाइन्टीन से मोर्टेलिटी जो रेट थी वो एक तरीके से आप दूसरे एंगल से देख सकते हो कि एक 60 साल के ऊपर कितनी डेथ्स हुई हैं, छोटे बच्चों की डेथ कितनी हुई है, यंग एज में कितना इफेक्ट दिखाया गया है, कैंसर की वजह से जिन लोगों को बीमारी पहले से थी उनको कोविड नाइन्टीन का कितना असर हुआ है। तो ऐसा जब देखा गया तो कोविड फैटेलिटी रेट CFR India की देखी गई, तो जहाँ पे आज हमारी जो मिनिस्ट्री है या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1.55% शो कर रही है डेटा को कि हमारे मोर्टेलिटी ये है, वो रियल में 4% निकल के आई है। तो आप देख सकते हो डेटा में कितनी एम्बिग्यूटी है। ठीक है, अब यहाँ पर आगे आगे वाले जितने पैराग्राफ्स हैं उनमें माइन्यूट डिटेल दी हुई है कि मुंबई, अहमदाबाद, ये दो ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा केसेस आए हैं। वहाँ पर मोर्टेलिटी 4.89% एंड 5.25% है रिस्पेक्टिवली। पंजाब में 4.31% है लुधियाना जैसे डिस्ट्रिक्ट में, जो कि बहुत ही ज़्यादा हाईली इंडस्ट्रियलाइज्ड रीजन है। ऐसे ही नांदेड़ और संगली करके दो डिस्ट्रिक्ट हैं महाराष्ट्र में, वहाँ पर भी सवा पाँच के परसेंट के लगभग आ रही है। तो यहाँ पर राइटर पॉइंट ये निकाल के ला रहे हैं कि भाई आप जो डेटा बता रहे हो वो डेटा बहुत ही अंडर एस्टिमेटेड है। मध्य प्रदेश, गुजरात, मुंबई ऐसे जो स्टेट्स हैं, ऐसे जो लोकेशंस हैं, वहाँ पर तो केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं। दूसरा, ऑक्सीजन सप्लाई कहीं ना कहीं लैकिंग कर रही है। अब ऑक्सीजन सप्लाई अगर लैक करेगी तो ऑक्सीजन तो लाइफ गिविंग चीज़ है। वहाँ पर पेशेंट्स को, यहाँ पर ये राइटर ही बोल रहे हैं कि जैसे जैसे आप रेशो देखोगे तो हमारे यहाँ पर कुछ पेशेंट्स तो ऐसे हैं जिनको इंटेंसिव केयर की ज़रूरत है 4% के लगभग, कि मतलब 4% के लगभग तो मोर्टेलिटी है। कुछ केसेज ऐसे हैं जिनको इंटेंसिव केयर देने की ज़रूरत है कि भाई आप उनको तो सप-, ऑक्सीजन सप्लाई दो ही, 5% के लगभग केसेज हैं। और 14% केसेज ऐसे होते हैं जिनको हॉस्पिटलाइज कराने की ज़रूरत है। ये डेटा यहाँ पर है। तो यहाँ पर पॉइंट ये निकल के आ रहा है कि भाई कैसे भी करके आप डेटा को तो क्लियरली ओपन अप करो। आप क्यों डेटा को छुपाने की कोशिश कर रहे हो? क्योंकि डेटा जब बनेगा तभी तो पॉलिसी प्रॉपरली बनेगी, और अगर पॉलिसी अगर प्रॉपर नहीं बनेगी तो इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगा? और एक्चुअल में आप ये वो बात होगी, बिल्ली देखी आंखें बंद कर ली कबूतर ने और बिल्ली खा गई उसको। तो एग्जैक्टली वो चीज़ ना हो जाए, उसके लिए हमें डेटा को प्रॉपरली शो करने की ज़रूरत है। हाँ, ये बात ठीक है कि अभी एंटीजन टेस्टिंग बहुत अच्छे से रैपिडली हो रही है, कि जो सेरो टेस्ट अपन बोल रहे थे ना, सेरो टेस्ट, ब्लड टेस्टिंग जिसको बोलते हैं, कि बॉडी के अंदर कितना क्या वो हो रहा है, वो भी होना चाहिए। साथ में जो सलाइवा का सैंपल लेकर के या फिर जो नॉस्ट्रल, नॉस्ट्रल कैविटी के थ्रू जो सैंपल लेते हैं, तो उनका भी आप करते हो टेस्टिंग, तो वो तो चलो ठीक है अपनी जगह पे चल रहा है, बट पॉइंट यहाँ पे निकल के आ रहा है कि डेटा जो है ना आप वो एक्चुअल में जो रियलिटी है वो निकालो, और डब्ल्यू एच ओ ने जो क्वेश्चंस दिए हैं उनको हमें फॉलो करने की ज़रूरत है, क्योंकि एक ट्रांसपेरेंट डेटा होगा ना वो ही साइंटिस्ट्स, पब्लिक हेल्थ प्रोफेशनल्स और इनकी हेल्प करेगा, जिससे कि पब्लिक एज एट अ लार्ज उनको ज़्यादा हेल्प हो सके, डिफरेंट जोग्राफीज़ के हिसाब से काम किया जा सके, डिफरेंट वल्नरेबिलिटीज़ के पॉइंट ऑफ व्यू से उनको टैकल किया जा सके। ठीक है, तो इस तरीके से हम ग्लोबल और लोकल पॉसिबल जो भी सोल्यूशन निकले उसके लिए हमें डेटा बहुत ही इंपॉर्टेंटली यूज़ करना होता है, तो डेटा ट्रांसपेरेंट वे में प्रोवाइड करना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है call social media to account. जैसा कि मैंने आपको बताया कि शादी का झांसा दे दिया, शादी के लिए बातचीत हो गई, फिर उसके बाद में दोनों के बीच में मेल एंड फीमेल दोनों के बीच में फिर रिलेशनशिप और स्ट्रॉन्ग होती जाती है, दोनों एक दूसरे के साथ में इतने क्लोज आ जाते हैं कि वो अपनी प्राइवेट चीज़ें भी शेयर कर देते हैं, इवन मतलब एक दूसरे की न्यूड पिक्स भी पिक कर ली जाती है। ऐसा ही नॉर्मल रिलेशनशिप में होता रहता है और फिर उनके बीच में गैप्स आ जाते हैं और वो एक दूसरे से दूर हो जाते हैं। और उसके बाद में ए पार्टी या विमेन हो या मेन मैन हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इधर भी B, A party B party से ये कहती है, sorry B party A party से कहती है कि भाई आप या फिर जो भी इनका ये मेल फीमेल जो भी हो, दोनों में से कोई भी केस हो सकता है, कोई ज़रूरी नहीं है मेल ही हो, पर हो क्या रहा आप ट्रेंड समझो। फिर इसके बाद में ये इन दोनों के बीच में गैप आ गया, तो बी पार्टी जो है वो अब इस एक ही फ़ोटोज़ हैं वो ट्विटर पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे न्यूड फ़ोटोज़ या फिर उनसे उनकी जो वीडियोस थी पहले की उनकी खुद की, उन वीडियोस को अपने हिसाब से मोल्ड करके और फिर बाद में सोशल मीडिया पे डाल देते हैं। नंबर एक बात, कितना गलत चीज़ है आप देखो सोशल मीडिया का यूज़, इसको बोलते हैं रिवेंज पोर्न। दूसरा, आप डेटा को बेच देते हो, ये बी है वो डेटा को बेच देता है और ये कहता है कि भाई ये लो डेटा, इसके अंदर मैं तुम्हें पाँच फ़ोटोज़ दे दूंगा तीस रुपये में, सात फ़ोटोज़ दे दूंगा दो सौ रुपये में। ऐसे रेट रेट्स लगती हैं और फिर मार्केट में बेच देता है। और फिर ये जो ख़रीदने वाले होते हैं ये फिर ए को अप्रोच करते हैं कि भाई आप हमें इसके बदले में फिरौती दो या फिर हम आप, हम आपका सेक्सुअल एक्सप्लॉइटेशन करेंगे, नहीं तो आपकी ये फ़ोटोज़ हम हमारे अकाउंट में भी शेयर करेंगे, वायरल कर देंगे। तो ऐसे इतना गज़ब का रैकेट चल रहा है थ्रू आउट वर्ल्ड, जिसमें साउथ कोरिया का एग्जाम्पल भी है तो लंदन का एग्जाम्पल भी है और इंडिया में भी ऐसा हो रहा है, इसमें कोई डाउट वाली चीज़ नहीं है।
ठीक है, और ये क्या कहते हैं थर्ड पार्टी कि भाई डिलीट भी हम तब करेंगे जब तुम पैसा दोगे या फिर हमें सेक्सुअली फेवर करोगे। तो आप इसमें देखो कि कितना इमोशनली ट्रॉमा का सामना करना पड़ता है उस इंडिविजुअल को। ठीक है, तो एक कॉन्फिडेंस वाली जो बात है वो कहीं ना कहीं यहाँ पर तभी आ सकती है जब सोशल मीडिया को अकाउंटेबल बनाया जाए। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को पता तो पड़ता ही है ना कि आपके प्लेटफॉर्म पे कुछ ना कुछ इलीगल या ऐसी कुछ चीज़ अपलोड हुई है, उसको हमें कंट्रोल करने की ज़रूरत है। अगर अपन देखें सभी सोशल मीडिया कंपनीज के बेसिस पे, तो जो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज है ना, उन्होंने पोर्टल बना रखा है कि भाई आपके साथ में अगर कोई साइबर क्राइम होता है तो आप पोर्टल पे डाल दो। जैसे पुलिस ने कोई पोर्टल बना रखा है, अब उस पोर्टल पे वो अपनी डिटेल डाल देते हैं तो पुलिस उनको अटेंशन पे नहीं कर रही है। तो कहने का मतलब ये है कि न तो सोशल मीडिया प्रोटेक्ट कर रही है विक्टिम्स को और ना ही हमारी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज काम कर रही है। हाँ, फेसबुक है थोड़ा सा काम कर रही है, बाकी ट्विटर, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप ये तो बिल्कुल ही काम नहीं कर रहे हैं ग्राउंड लेवल पे। जबकि ये कितनी ग्रेव सिचुएशन है, इसको डेफिनेटली हैंडल करना चाहिए जल्दी से जल्दी। तो इस तरीके के क्राइम को कंट्रोल करने के लिए हमारे यहाँ पर जो एक्ट यूज़ लिया जाता है that is information technology act, IT act को ज़्यादा यूज़ करते हैं। उसके अलावा जो इंडियन पीनल कोड आईपीसी है उसके अलग अलग सेक्शंस हैं, जैसे कि 509, 499, 292 ऐसा करके। तो यहाँ पर राइटर ये बोल रही हैं कि कैसे भी करके आप merit based in revenge porns को सेक्स ऑफेंस की टर्मिनोलॉजी दो और जो हमारा जो इंडियन पीनल कोड है उसमें क्लासीफाई करो, जिससे क्या होगा कि कोई भी अगर न्यूड फोटोज़ या वीडियोज़ को डिसेमिनेट करे या स्प्रेड करे तो वहाँ पर विक्टिम जो है उसके लिए आप स्पेस प्रोवाइड करो, उसको कहीं ना कहीं प्रोटेक्शन प्रोवाइड करो। और जब ये क्लासिफिकेशन फाइनलाइज हो जाएगा तो विक्टिम के पास में एक स्पेस बचेगा, एक जगह बचेगी कि वहाँ पर जाकर अपने ग्रीवांस को रिड्रेस करा सके। जब जब भी इस तरीके के केसेस आते हैं और उन अगर विक्टिम को प्रॉपर स्पेस ना मिले या फिर ऐसा कोई जगह ना मिले जहाँ पर उसको ये लगे कि हाँ मेरी बात यहाँ पे सुनी जाएगी, तो वो अकेले में खुद ही खुद परेशान होते रहते हैं। ठीक है, साइबर अब्यूज़ को आज देखो तो ये एंडेमिक हो चुका है। ये कोई ऐसा नहीं है कि कोई एक देश में नहीं हो रहा, हर देश में हो रहा है। आज इंडिया में पर्टिकुलर एक एक स्टेट की बात भी करो तो उन स्टेट में जो क्लोज रिलेशनशिप में रह चुके जो कपल्स हैं उनके बीच में ये चीज़ देखी जा सकती है आज की जो कंटेम्प्रेरी डिजिटल लाइफ है। तो यहाँ पर हमें एक इंटरवेंशन की ज़रूरत है, एक अकाउंटेबिलिटी फिक्स करने की ज़रूरत है इन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स की। बहुत सारे कंट्रीज़ ने तो इस पर काम करना भी शुरू कर दिया है।
जैसे कि यूरोपियन कंट्रीज़ में कि अगर इस तरीके का कंटेंट सोशल मीडिया पे आ गया, कोई भी न्यूड वीडियो या न्यूड फोटो, और उसको अगर सोशल मीडिया ने टाइम पे एलिमिनेट नहीं किया तो उन कंपनीज पे, सोशल मीडिया कंपनीज पे 50 मिलियन यूरोस तक का फ़ाइन लगा रहे हैं वो लोग। इम्प्रिजनमेंट भी है, एग्जीक्यूटिव्स जो हैं वो एक्सट्रीम केसेस में अगर कंपनीज नॉन कंप्लाइंस में आती है तो उन कंपनीज की अकाउंटेबिलिटी फिक्स करने के लिए उसको उनकी एक्टिविटीज़ को सस्पेंड करने के तक भी प्रोविज़न है यूरोप में। तो आज इंडिया की बात करें तो हमारे यहाँ पर वर्ल्ड की सबसे ज़्यादा यंग पॉपुलेशन है। तो धीरे धीरे जो म्यूटेशन हो रहा है ना सेक्स क्राइम्स का सोशल मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया का यूज़ करके, तो उसके अगेंस्ट में अभी एक पीआईएल सुप्रीम कोर्ट में लगी हुई भी है, ये कह के कि भाई इनको कैसे भी करके रोको या फिर इनके लिए जो विक्टिम्स हैं उनके लिए आप कोई ना कोई प्रोटेक्शन शील्ड क्रिएट करो। तो सुप्रीम कोर्ट तो अपनी जगह डिफाइन करेगा, बट पॉइंट ये आता है कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को कैसे किया जाए control, this is the big question. हाँ, ये बात ठीक है कि हमारे यहाँ पर जो लॉज की बात हो रही है या लेजिस्लेशन की बात हो रही है जिसमें कि हम डेटा लोकलाइजेशन की बात कर रहे हैं कि हमारा डेटा हमारे यहीं पर स्टोर करो, यूएसए में नहीं, वो एक अच्छा कदम है, पर उसके लिए अभी बहुत लंबा टाइम लगेगा। तो उसके पहले भी कंपनीज से हमें कम से कम डील करने की ज़रूरत तो है, जिससे कि ये जो क्राइम चल रहे हैं ना सोशल मीडिया के थ्रू सेक्सुअल क्राइम्स, इनको हमें कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। और ये आर्टिकल देखो आईपीएस ऑफिसर के द्वारा लिखा हुआ है, तो उसी वे में अपने को समझने की ज़रूरत है कि आज कितना मतलब समाज में या हमारी कम्युनिटी में कितनी परेशानियां लगातार बढ़ती जा रही है। जितना ये सोशल मीडिया हेल्प करना कर सकती हैं उसके इक्वलेंट ही प्रेशर भी लगातार बढ़ता जा रहा है। अभी रिसेंटली आपको ध्यान आपको ध्यान हो तो आईपीएस ऑफिसर्स के साथ में कॉन्फ्रेंस में प्रधानमंत्री मोदी जी ने इंटरेक्शन किया था, तो वहाँ पर उन्होंने भी ये चीज़ बोली थी कि अब धीरे धीरे जितना टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट आ रहा है तो पुलिस को जितनी हेल्प मिल रही है ना केसेस को इन्वेस्टिगेट करने में या केस को सॉर्ट आउट करने में, उतनी ही ज़्यादा डिफ़िकल्टीज बनती जा रही है, क्योंकि उन्हीं सोशल मीडिया या फिर उसी टेक्नोलॉजी बेस्ड क्राइम्स भी बढ़ते जा रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं। ये वाला आर्टिकल है आइडिया पेज से, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस फॉर इंडिया। इसमें अपन देखें तो राइज समिट हुई 2020 की। राइज की फुल फॉर्म क्या है? Responsible artificial intelligence for social empowerment. जैसे कि नाम से आपको पता पड़ रहा है, सोशल एम्पावरमेंट के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का कैसे यूज़ करें रिस्पॉन्सिबली। इसमें आज देखें तो बहुत सारे कंट्रीज़ ने पार्टिसिपेट किया और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर ऐसे लिखना हो तो ये डेटा बहुत काम का है, आप नोट डाउन कर लेना इसमें। नंबर वन कि 2030 आते आते इंडियन मतलब ग्लोबल इकोनॉमी में अगर देखें तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का कंट्रीब्यूशन हो जाएगा लगभग 15.7 ट्रिलियन।
दूसरा, इंडिया की अगर बात करें तो हम बात करते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस फॉर ऑल। उसमें हमारे यहाँ पर बहुत सारे स्टार्टअप्स काम करना शुरू कर रहे हैं। एक यूनिक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की जा रही है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के द्वारा। कंट्रीब्यूशन भी लगातार हो रहा है बहुत सारे फील्ड्स में, जैसे कि हेल्थ केयर की बात करो, जैसे कि आज कोविड नाइन्टीन के टाइम पे आपको कोई हेल्प लेनी है, जैसे आरोग्य सेतु ऐप जो है वो आपको जवाब देती है कुछ क्वेश्चंस के, आप सेलेक्ट करते हो उनके जवाब आपको ऑटोमेटिकली मिलते रहते हैं। तो वहाँ पर वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ही काम कर रहा है कि किस तरीके का रिस्पॉन्स आ रहा है, किस तरीके का एक्शन हो रहा है, तो उसका रिएक्शन क्या देना है। एग्जैक्टली एग्रीकल्चर में भी आज अपन देखें बहुत से रीजन्स हैं जहाँ पर किसानों की हेल्प की जा रही है। जैसे मानसून कैसा रहेगा, आप इस टाइम पे सोइंग कर दो, बुआई कर दो, तो आपकी, आपकी यहाँ पर जो उपज रहेगी, हार्वेस्ट रहेगा, बहुत शानदार रहेगा। ठीक है, लोकस्ट अटैक होने वाला है आने वाले पंद्रह दिनों के अंदर। ऐसी जब मोबाइल एप्लीकेशन बनेगी और किसानों को अगर हेल्प करेगी तो किसान क्या घाटे में जाएगा? इम्पॉसिबल। फ्लड्स की फोरकास्ट हो गई कि भाई आने वाले 48 घंटे के बाद में या अंदर अंदर फ्लड आ सकता है, तो लोग अपने घरों को छोड़कर दूसरी जगह जाएंगे कि नहीं? कितनी हेल्प होती है। ऐसे ही मैन्युफैक्चरिंग में, ऐसे ही एजुकेशन में। कोविड नाइन्टीन के टाइम पे ऑनलाइन क्लासेस ज़बरदस्त हुई हैं और एजुकेशन में बहुत इंपॉर्टेंट, एजुकेशन में ऑनलाइन क्लासेस का लेना या फिर जो सिस्टम के थ्रू पढ़ाना उनको, वहाँ पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। ऐसे ही स्किलिंग, स्किल प्रोवाइड करना जिससे कि एम्प्लॉयबिलिटी इंश्योर की जा सके हमारी यूथ जनरेशन की। कंप्यूटर साइंस की एक ब्रांच होती है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जिसमें ये सिखाया जाता है कि मशीन जो है वो ह्यूमन बिहेवियर जिस तरीके से होता है कैसे उसमें रिस्पॉन्स दे सकती है अपना। इसमें दो चीज़ें आती है, एक तो मशीन लर्निंग, एक होती है डीप लर्निंग। मशीन लर्निंग मतलब मशीन को आप सिखाओ, डीप लर्निंग कहने का मतलब उनके अंदर इतनी ऑटोमेशन डाल दो कि वो सामने वाले कोई भी ह्यूमन बीइंग की एक्टिविटीज़ को देख देख करके खुद से सीख जाए। रजनीकांत की रोबोट मूवी आपने देखी होगी, उसमें ये अपन अच्छे से समझ सकते हैं कि कैसे ये machine learning, artificial intelligence, deep learning ये ट्रांसफॉर्म कर रही है डिफरेंट डिफरेंट इकोनॉमिक सेक्टर्स को, डिफरेंट डिफरेंट वेज में अपन उनका यूज़ किया कर, कर सकते हैं। इंडिया आज वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा यंग पॉपुलेशन को होल्ड करता है, तो हमारे यहाँ पर डिमांड भी है, तो एक तरीके से एटीट्यूड भी यूथ का ऐसा है कि वो सीखे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में। इसके लिए हमारे जो लीडिंग टेक्नोलॉजी इंस्टीट्यूट्स हैं, for example I I Ts, triple I Ts, N I Ts, उनमें पोटेंशियल भी है, तो वहाँ पर रिसर्च भी हो रही है, तो स्टार्टअप्स भी हमारे इंडिया में बहुत ज़्यादा खुल रहे हैं।
Machine learning based algorithms की अगर बात करें तो हेल्थ केयर सिस्टम में इन्होंने बहुत अच्छे से काम किया है। और ये किस तरीके से हेल्प करते हैं कि भाई फ्यूचर में आपको क्या थ्रेट है कि कौन सी बीमारी आपके लग सकती है। दूसरा, अर्ली डिटेक्शन किया जा सकता है कोई भी बीमारी का, जिससे कि प्रिवेंटिव अप्रोच अपनाई जा सके, जैसे कि prevention is better than cure. Bengaluru based एक स्टार्टअप है जिन्होंने एक डेवलपमेंट की है non invasive artificial enabled technology based screen, जिसमें क्या होता है कि कोई भी किसी के भी ब्रेस्ट कैंसर के कोई भी सिंबल आए, सिम्टम्स आए तो उनको वो पहले ही बता देगा। ऐसे ही तमिलनाडु में मशीन लर्निंग बेस्ड एक एल्गोरिदम बनाई गई है जिसमें कि डायबिटिक रेटिनोपैथी बेस्ड एक जो भी चैलेंजेस आते हैं आई डॉक्टर्स को, शॉर्टेज ऑफ आई डॉक्टर, मतलब डायबिटीज़ की वजह से देखो आई साइट कम हो जाती है, तो डायबिटिक रेटिनोपैथी इसमें क्या होता है कि आँख की टेस्टिंग होती है, आई साइट की टेस्टिंग होती है, तो उसके बेसिस में जहाँ पर हमारे यहाँ पर आई डॉक्टर्स की कमी है तो ये एल्गोरिदम जो है वो हेल्प करती है। ऐसे ही अपन देख सकते हैं आर्टिफिशियल इनेबल्ड चैटबॉट भी माई गो, जो माई गो पोर्टल है गवर्नमेंट का, उस पर बहुत हेल्प की है उसने कि, कि किस तरीके से आप कोविड नाइन्टीन को रिस्पॉन्ड कर सकते हो, जो मैंने आपको बताया अभी रिसेंटली। इसी तरीके से जो आई सी एम आर है, इन्होंने, इन्होंने भी वाटसन असिस्टेंट जो एक से दोनों से मिलके, मतलब एक तो आई सी एम आर, एक वाटसन, वा, वाटसन असिस्टेंट, इन्होंने मिलके एक पोर्टल बनाया है जिससे कि वो कोविड नाइन्टीन को पूरा, वही चीज़ आ गई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का हेल्थ में काम हो रहा है, मोटा मोटा मैं आपको बता दूं। इसी तरीके से वाटर मैनेजमेंट, क्रॉप इंश्योरेंस कि कितनी क्रॉप होगी उसके हिसाब से लोन मिलेगा आपको, उ-, उ-, उसी के हिसाब से आपको इंश्योरेंस मिलेगा। पेस्ट कंट्रोल, लोकस्ट का कितना अटैक होगा या फिर कौन सा अभी पेस्ट यहाँ पर आ सकता है, ऐसी सिचुएशन बन रही है तो आपको ये फर्टिलाइज़र या फिर ये वीडीसाइड या फिर पेस्टिसाइड आपको यूज करना चाहिए। टेक्नोलॉजी का यूज़ करना, जिससे कि ड्रोन्स का यूज़ करना ऑटोमेटेड वे में, इंटेलिजेंस मॉनिटरिंग हो जाए। इरिगेशन सिस्टम में भी अपन ये देखें कि भाई कितने पानी की ज़रूरत है हमारी ज़मीन में मिट्टी को, उतना ही पानी की सप्लाई दो, ज़्यादा मत दो। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ वर्नाक्यूलर लैंग्वेज, लोकल लैंग्वेज में, जिससे कि जो किसान है वो आराम से एक्सेस कर सके सारी इन्फॉर्मेशंस को। इसके लिए भोपाल, राजकोट, नांदेड़ महाराष्ट्र में है, इनके लिए आर्टिफिशियल बेस्ड बहुत सारे सपोर्ट प्लेटफॉर्म बनाए गए हैं। और आजकल तो ऐड भी आते हैं यूट्यूब पे, आपके भी, आपको भी देखने को मिला होगा कि किस तरीके से एक, अ, एक्सपर्ट रूम में बैठा हुआ बंदा एक फार्मर को एडवाइस करता है, गाइड करता है कि आप ये वाला वीडीसाइड लेकर के आओ या पेस्टिसाइड लेकर के आओ, तो आप इस तरीके की खरपतवार को या फिर इस तरीके के ये कीट जो हैं, जो पेस्ट, पेस्ट्स हैं जिनका अटैक हो रहा है, उनको ख़त्म कर सकते हो। तो पॉइंट यहाँ पे आ रहा है कि एग्रीकल्चर में भी बहुत अच्छे से इंपॉर्टेंटली रोल प्ले कर रहा है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। इसी तरीके से अपन देखें फ्लड फोरकास्ट रेगुलर बेसिस पे बिहार में तो थ्रू आउट रीजन ये यूज़ किया गया है और अब तो पूरे कंट्री को कवर करने की बात हो रही है कि 48 आवर पहले ही वार्निंग दे दी जाए कि भाई फ्लड्स आ सकते हैं, आप अपने अपने सही जगहों पर पहुंच जाओ और उनको जगह भी डिसाइड करके दे दो। और एक इन्फोग्राफिक्स बेस्ड मैप सिस्टम भी प्रोवाइड करें उनको, जिससे कि जो लोग भी उस फ्लड आने वाले रीजन में हैं तो उनको सही और सेफ जगह भी आप गाइड कर सको कि ये जगह सही है, आप वहाँ पहुँच जाओ। इसी तरीके से सीबीएसई ने एक integrated artificial intelligence based school curriculum भी डिसाइड कर दिया है। मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जो है हमारी मेती, उन्होंने भी लॉन्च कर रखा है responsible artificial intelligence for youth programme इसी अप्रैल में। तो आप देख सकते हो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए गवर्नमेंट भी कितनी एंथुजियास्टिक है। रही सही में अगर अपन देखें गवर्नमेंट स्कूल्स में भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड बेसिक कोर्सेज चल रहे हैं और 11,000 से ज़्यादा स्टूडेंट्स अभी तक इससे रिलेटेड एजुकेशन ले चुके हैं। तो ये देखा जा सकता है कि इंडिया में फ्यूचर बहुत ही अच्छा है। और इंडिया के इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी की अगर बात करें तो 2035 आते आते आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लगभग नौ सौ सत्तावन बिलियन डॉलर का कंट्रीब्यूशन करेगा। ये डेटा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आप लिख लेना इसको। इसी तरीके से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट हम इंटेलिजेंस हमारे यहाँ पर अपॉर्चुनिटी भी क्रिएट करता है। ये ऐसे राइटिंग में या कहीं पर आर्टिफिशियल, क्योंकि technology based science and tech GS paper three या फिर कभी ऐसे में लिखना हो तो आपको डेफिनेटली हेल्प करेगा ये, और डेटा हेल्दी बनाता है देखो आंसर राइटिंग को, ठीक है। और डेटा वो ही लिखना है जो काम का हो। वैसे तो मैं कोशिश करता हूँ कि आपको हाईलाइट कर दूँ कि ये डेटा इंपॉर्टेंट है, ओके। तो इस तरीके से इम्प्लीमेंटेशन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 2025 तक आते आते हमारे यहाँ पर 20 million jobs artificial intelligence create करेगा, तो दूसरी तरफ 500 बिलियन डॉलर का कंट्रीब्यूशन भी हमारी जीडीपी में करना शुरू कर सकता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को अगर प्रॉपरली टैकल किया जाए। इसी तरीके से हमारे यहाँ पर जो artificial intelligence for all strategy, जिसमें हम रिस्पॉन्सिबल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे फोकस करते हैं, जिससे कि जितने भी सेक्टर्स हैं, चाहे एजुकेशन हो, एग्रीकल्चर हो या हेल्थ हो, उसमें एक अपस्केल सॉल्यूशन प्रोवाइड कर सके हर एक प्रॉब्लम को। तो इससे क्या होगा, जो भी रिलेटेड वर्क्स हैं उनको अगर सॉल्यूशन टाइम पे प्रोवाइड कर देंगे तो आउटकम निकलेगा कि नहीं। आप देखो क्रॉप आउटकम, क्रॉप हार्वेस्टिंग का आउटकम आप देखो लगभग 10 से 30 परसेंट तक इंक्रीज होकर के निकला है जिन रीजन्स में भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड एक्टिविटीज़ को फार्मर्स ने फॉलो किया है कि भाई इस टाइम पे मानसून अच्छा आ रहा है, आप इस टाइम पे ये चीज़ बो, ठीक है, इसकी अगर आपने बुआई कर दी तो इसकी ज़्यादा फसल होगी, इस टाइम पे आप मत करो ये वाली बुआई क्योंकि इस टाइम पे ये वाला पेस्ट का अटैक होगा और इस पर्टिकुलर क्रॉप के लिए वो पेस्ट ज़्यादा हानिकारक है, आप दूसरी वाली क्रॉप यूज़ करो। तो जब ऐसी चीज़ें हम यूज़ करेंगे, जब हमारे पास में डेटा रिच कंट्री इंडिया है, जहाँ पर आज वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा बेस लगातार बढ़ता जा रहा है इंटरनेट एक्सेसिबिलिटी का, स्मार्टफोन यूज़ करने का और टेक्नोलॉजी का पेनिट्रेशन लगता लगातार बढ़ता जा रहा है, तो उस केस में तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। और हमारे तो यहाँ पर जब हम डेटा लोकलाइजेशन की भी बात भी कर रहे हैं, अब धीरे धीरे गवर्नमेंट भी कोशिश कर रही है कि लेजिस्लेशन लाया जाए जिससे कि टाइम पर ये जो डिज़ायर्ड गोल्स हैं या डिज़ायर्ड जो टारगेट है हम उनको पूरा कर सकें। ठीक है, तो एथिकल एक्टिविटीज़ को भी हमें यहाँ पर इंश्योर करने की ज़रूरत है। जैसे आपने प्रीवियस आर्टिकल देखा ना, वहाँ पर एथिक्स की तो कमी आ रही है ना कि कैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स का गलत तरीके से रिवेंज पॉर्न की तरह यूज़ होना शुरू हो गया, कि आज के टाइम पे आपका रिलेशन कैसा है तो दो महीने बाद में रिलेशन अगर बिगड़ गया तो आज का टाइम कोई मैटर नहीं करता, एथिक्स ख़त्म। ओके, तो इस तरीके से मोरालिटी, एथिक्स, इसीलिए ये पेपर जो है ना, पेपर फोर डाला हुआ है कि भाई आप अपनी ग्राउंड रियलिटी को मत भूलो, इनको तो लाइफ में आप डेली अप्लाई करते रहो, खुद को चेक करते रहो, खुद खुद के कंडक्ट्स को कि कहीं इन प्रिंसिपल से डाइवर्ट तो नहीं हो रहे हो आप। तो हमारे यहाँ पर देखो लिमिटलेस अपॉर्चुनिटी भी है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को लेके सोसाइटी में, तो एम्पावरमेंट भी आएगा इंडिविजुअल्स का, तो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस भी आएगा, तो जीडीपी में कंट्रीब्यूशन भी होगा, और इस तरीके से आप देख सकते हो होल सोल इकोनॉमी ग्रो करेगी। राइज 2020 जो है ग्लोबल एक्सपर्ट्स को एक प्लेटफॉर्म पर लेकर के आया है जिसमें कि रिस्पॉन्सिबल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात की गई है। इसमें एक्शन प्लान के बारे में बात की जा रही है, बात की जा सकती है आने वाले टाइम पे। दूसरा, मान लो अमेरिका में कोई अच्छा मॉडल यूज़ हो रहा है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड, तो उसका आइडिया अगर हमारे यहाँ पे एक्सपर्ट से अगर Discussion में आता है तो हम उसको रेप्लिकेट करेंगे कि नहीं, यूज़ करेंगे कि नहीं उन मॉडल्स का अकॉर्डिंग टू our values. ऐसा नहीं कि अमेरिका का जो सिस्टम है एज it is हम अपन यूज़ करें, नहीं, आप अमेरिका से सीखो और हमारी जो बेसिक वैल्यूज़ है, बेसिक नीड्स है, उनको ध्यान में रख करके फिर इम्प्लीमेंट करो। ठीक है, यहाँ पर पार्टिसिपेशन भी बहुत अच्छा है, 145 कंट्रीज़ के लगभग पार्टिसिपेशन हुआ है। तो एक तो प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से तो देखो ये होता है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की एप्लीकेशन क्या है, वो अपन ने एक एक डिटेल में जानने की कोशिश की। वेदर फोरकास्टिंग हो, क्रॉप हो या हेल्थ हो, एग्रीकल्चर हो, एजुकेशन हो, सारे सेक्टर्स। दूसरा आप देखो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ अपन ये देख सकते हैं, राइज रिसेंटली न्यूज़ में था, ये प्रोग्राम किससे एसोसिएटेड है, तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से एसोसिएटेड है। तो वर्ल्ड ओवर अगर देखें तो इंडिया जो है वो एक हब बन सकता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए आने वाले टाइम पर। उसके लिए हमें और ज़्यादा कोशिश करने की ज़रूरत है, डेटा अवेलेबल हो, डेटा की स्ट्रेंथ अवेलेबल हो, ट्रांसपेरेंसी हो, ऐसा नहीं कि कोविड नाइन्टीन का केस क्या था, अभी डेटा पे ही तो था कि 1.55% तो आप बता रहे हो और रियलिटी में जब चेक किया गया तो पता पड़ रहा है कि जो एन जी ओज है वो 4% बता रहे हैं। वैसे मैं आपको एक चीज़ बता दूं, लेंसेट जो जर्नल का वहाँ पे कोटेशन दिया था ना प्रीवियस आर्टिकल में, जो अपन ने कोविड नाइन्टीन की केसेस की बात की थी मॉर्टेलिटी वाली, लेंसेट में पहले भी बहुत सारे रिसर्च आई है। जैसे आपको पता होगा जो हाइड्रोक्लोरोक्वीन जो दवाई की बात की जा रही थी शुरुआत में, आपको याद होगा थोड़ा बहुत, तो उस पर भी उन्होंने अपनी एक रिपोर्ट रिलीज़ की थी, फिर बाद में वो रिपोर्ट थी वो गलत थी। तो ऐसे भी नहीं कि बिल्कुल अपन किसी जर्नल के पॉइंट ऑफ व्यू से ये कह दें कि इंडियन गवर्नमेंट ने डेटा बिल्कुल ही गलत रिलीज़ किया है, पर एक कंसर्न तो आता ही है ना कि अगर वो सही है तो इंडियन गवर्नमेंट डेटा को हाइड ना करे, ट्रांसपेरेंसी बढ़ते, वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, तभी पॉलिसी अच्छे से बनेगी और इम्प्लीमेंटेशन अच्छे से होगा और टारगेट अचीव हो पाएंगे। ओके, देखते हैं next article, rethinking the trade off. अभी आरबीआई किस पे बेस्ड टारगेट करती है, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, प्रीलिम्स का क्वेश्चन है। और जब भी आप मॉनेटरी पॉलिसी कमेसी, कमेटी और आरबीआई से रिलेटेड कभी भी कुछ पढ़ोगे ना, तो सबसे पहली चीज़ ही यही आती है कि भाई टारगेट किया जाता है सीपीआई को, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स को। पहले टारगेट आरबीआई करता था डब्ल्यूपीआई को, ठीक है। अब देखते हैं क्या है इशू। देखो, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अपनी इन्फ्लेशन टारगेटिंग को फ्लेक्सिबिलिटी के तौर पे अब देखना शुरू कर दिया है। क्यों भाई? क्योंकि मार्केट में पैसा तो बहुत ज़्यादा पड़ा है। आरबीआई एक तरफ तो चाहता है कि मार्केट में लिक्विडिटी ज़्यादा रहेगी तो इन्फ्लेशन बढ़ेगा, तो इन्फ्लेशन तो हमें टारगेट करना है, गवर्नमेंट ने जो दिया है चार प्लस माइनस दो की रेंज में, मतलब दो परसेंट मिनिमम और इन्फ्लेशन छः परसेंट मैक्सिमम। और प्रीवियस जो डेटा है हमारे पास में अगस्त का, उसमें हमने देखा 6.69% तो इन्फ्लेशन ऑलरेडी चल रही है सीपीआई की। तो यहाँ पर राइटर ये चीज़ बोल रहे हैं कि एक तरफ तो जीडीपी कॉन्ट्रैक्ट करती हुई दिखाई दे रही है और दूसरी तरफ आप देख रहे हो एम्प्लॉयमेंट भी डाउन जा रहा है और एक चीज़ आप देख रहे हो कि इन्फ्लेशन लगातार बढ़ती जा रही है। तो क्या इसको स्टैगफ्लेशन बोल सकते हैं? एग्जैक्टली इकोनॉमी के टर्म में तो बोला जा सकता है, बट राइटर कुछ और चीज़ें भी यहाँ पर खंगालने की कोशिश कर रहे हैं कि पहली चीज़, आरबीआई के पास में पॉलिसी रेट को फिक्स करने के लिए जो स्पेस दिया हुआ है वो बहुत ही कम है, क्योंकि सीपीआई की बात करें तो सीपीआई में तो भाई फूड, बेवरेजेस और फ्यूल ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पिलर्स हैं। आप देखोगे लगभग 45.86% के लगभग तो फूड एंड बेवरेजेस he occupy कर देते हैं, तो फ्यूल 9.22%, गोल्ड एंड सिल्वर 1.19%। तो आप यहाँ पे देखो कि कंज्यूमर्स की अगर बात आए, सीधा पब्लिक डीलिंग जहाँ पे होती है जिस रेट पे, वो आप देखो सीपीआई में कितना कॉन्स्टिट्यूट करता है, लगभग लगभग मोर अराउंड 50%, और बचा हुआ जितना सेगमेंट और जो सारा बच गया वो 50%। तो आप इसी चीज़ को कंसर्न में रखते हुए कि भाई सीधा सर्विस को भी इंक्लूड करना है, कंज्यूमर पे किस प्राइस का इम्पैक्ट आता है, उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए 2016 में हमारे यहाँ पर मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी स्टैब्लिश की गई थी और उसी को ध्यान में रखते हुए ये कहा गया था कि भाई आपको अल्टीमेटली जो टारगेट करना है वो सीपीआई बेस्ड ही करना है, क्योंकि डब्ल्यूपीआई जो है वो पूरे इमेज, पूरी पिक्चर को कवर नहीं करता। बट राइटर यहाँ पे एक चीज़ बोल रहे हैं कि आप एक चीज़ बताओ, जो हेडलाइन इन्फ्लेशन है, हेडलाइन इन्फ्लेशन में क्या होती है, सारी चीज़ें कॉन्स्टिट्यूट हो जाती हैं, फूड बेवरेजेस और फ्यूल सारा आ जाता है, और कोर इन्फ्लेशन में फूड एंड बेवरेजेस और इसको हटा दोगे ना आप फ्यूल को, तब बच जाएगी वो कोर इन्फ्लेशन। तो हेडलाइन इन्फ्लेशन तो लगातार बढ़ती जा रही है, जबकि लोगों के पास जॉब भी नहीं है, डिमांड भी नहीं है मार्केट में, फिर उसके बावजूद इतनी परेशानी कैसे? तो ये जो डिलेमा है या फिर ये जो फंसी हुई कड़ी है, ये तो आप देखोगे दिसंबर आते आते आपकी खुल जाएगी, क्योंकि एक्चुअल में मार्केट में डिमांड है ही नहीं। जिन लोगों के पास में पहले दो हज़ार रुपये हुआ करते थे, दो हज़ार रुपये में अपना घर खर्चा चलाते थे, आज वो महंगाई के टाइम पे दो हज़ार रुपये में घर खर्चा चलाएंगे तो डिमांड कम होगी कि ज़्यादा? आप मुझे बताओ। कमी होगी एग्जैक्टली, क्योंकि वो तो दो हज़ार के अंदर अंदर एडजस्ट करने की कोशिश करेंगे, और हम इतने कोई प्रॉस्पेरिटी वाले सेक्शंस को अपन डील नहीं करते हैं इंडिया में, अभी भी गरीबी बहुत ज़्यादा है, मिडिल क्लास तो वैसे ही क्राइसिस का सामना कर रहा है। तो यहाँ पर राइटर ये बोल रहे हैं कि आपने जो डब्ल्यू पी आई बेस्ड जो कोर इन्फ्लेशन थी ना उसको तो हटा दिया और सी पी आई बेस्ड जो हेडलाइन इन्फ्लेशन उसको टारगेट करना शुरू कर दिया, तो उसकी वजह से आरबीआई के पास में स्पेस कम बचता है कि वो और ज़्यादा पैसा मार्केट में छोड़ सके। वो बात अलग है कि आरबीआई ने अभी इसने अभी जो सर्कमस्टांसेस चल रही है कोविड नाइन्टीन की वजह से, लॉकडाउन की वजह से, तो कैसे जैसे करके अपनी फ्लेक्सिबिलिटी को और ज़्यादा एक्सप्लोर किया है कि नहीं थोड़ा बहुत और पैसा छोड़ो मार्केट में, इंटरेस्ट रेट्स नहीं बढ़ा रहा है अभी भी, मार्केट में पैसा पड़ा है फिर भी। दूसरी तरफ ये बोलते हैं राइटर कि भाई हम जीडीपी डिफ्लेटर पे बहुत रिलाई करते हैं, तो जीडीपी डिफ्लेटर को कैलकुलेट करने के लिए तो हम सीपीआई और डब्ल्यूपीआई दोनों की इन्फ्लेशन यूज़ करते हैं, ठीक है, जबकि डब्ल्यूपीआई का जीडीपी डिफ्लेटर में ज़्यादा वेट आता है। देखो ये कॉन्सेप्ट अगर आपके क्लियर नहीं है ना तो आप प्लीज़ एनसीईआरटी ज़रूर पढ़ लो, नहीं तो फिर ये समझ में नहीं आएगी चीज़ें, ठीक है। तो होता क्या है, जब जीडीपी डिफ्लेटर आप कैलकुलेट करो तो सीपीआई और डब्ल्यूपीआई दोनों को आप कम, दोनों का डेटा आप यूज़ करते हो, तो उस केस में तो दोनों की दोनों इक्वलेंट हुई कि नहीं, एक भी चीज़ को आप कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर रहे हो। तो पॉइंट यहाँ पर ये निकल के आ रहा है कि जहाँ पर सीपीआई और डब्ल्यूपीआई को अगर कंपेयर करें ना, तो आरबीआई के पास में आप देखोगे तो आरबीआई के पास में रेगुलेशन के लिए, मॉनेटरी पॉलिसी बनाने के लिए केवल 41.35% ऑफ ओवरऑल आइटम बच जाता है। कहने का मतलब अगर आरबीआई इंटरेस्ट रेट में कोई चेंजेस लेकर के आ रही है या कहीं पर भी कोई चीज़ टारगेट करके अपनी वेरिएशन लेकर के आ रही है, इन्फ्लेशन को कंट्रोल करके लेके आना चाह रही है, तो वहाँ पर ओवरऑल जितने भी आइटम्स हैं ना मैन्युफैक्चरिंग, सर्विस और एग्रीकल्चर के, उनमें आप देखोगे तो ओवरऑल 41.35% आइटम्स पे ही उस आरबीआई की पॉलिसी रेट का इम्पैक्ट जाता है। तो बची हुई पे इम्पैक्ट ही नहीं जा रहा, तो आरबीआई क्या इफेक्टिव हो पाएगा क्या? सबसे बड़ा सवाल ये है। इसीलिए बोल रहे हैं रीथिंक करो, सोचो कि कहीं हमने गड़बड़ तो नहीं कर दिया ना कि डब्ल्यूपीआई की जगह हमने सीपीआई को अडॉप्ट करने की कोशिश की कि एक ओवरऑल पिक्चर आ जाएगी, क्योंकि आरबीआई के पास में स्कोप ही नहीं बच रहा। अब ज़्यादा टारगेट किस पे हो रहा है आप देखो इस वाले रीजन में, फूड बेवरेजेस, फ्यूल, इनकी बात कर लो, या फिर अपन जो फ्यूल आइटम्स हो गए या गोल्ड सिल्वर हो गया, टोबैको इंटॉक्सिकेंट्स हो गए, इनकी बात करें तो ओवरऑल 50% के लगभग हो रहा है। बट इम्पैक्ट की जब बात की जाए ओवरऑल इकोनॉमी में तो केवल 41.35% कोई टारगेट कर रहा है आरबीआई। तो क्या वाकई में रिजल्ट मिलेगा अपने को जो अपन चाह रहे हैं? ये एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बताई जा रही है। दूसरा यहाँ पे बता रहे हैं कि जब 2003-4 की बात करें, ठीक है, उस टाइम पे आरबीआई की क्या, आरबीआई किस पे बेस्ड काम किया करता था? डब्ल्यूपीआई बेस्ड। उस टाइम पर हमारे यहाँ पर जीडीपी ग्रोथ तो 6-7% चल रही थी और इन्फ्लेशन जो थी वो भी अंडर कंट्रोल थी। तो आप उस चीज़ को देखोगे तो वो चीज़ आपको कहीं ना कहीं रिलायबल दिखेगी। आज हमारे जीडीपी ग्रोथ तो कॉन्ट्रैक्ट कर रही है, सिचुएशन देखो आप, जीडीपी ग्रोथ तो कॉन्ट्रैक्ट कर रही है, एम्प्लॉयमेंट एम्प्लॉयमेंट भी डाउन जा रहा है और दूसरी तरफ इन्फ्लेशन लगातार बढ़ती जा रही है। ये तो करंट सिचुएशन है। और जब टू थाउजेंड्स की बात करें, जीडीपी ग्रोथ भी अच्छी थी, फिर उस टाइम पे इन्फ्लेशन भी कंट्रोल में थी और एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट हो रहा था। तो ऐसे करके आप सिचुएशन देखो और इस सिचुएशन को देखो। अब दूसरा, उस टाइम पे आरबीआई के पास में टू थाउजेंड्स की बात कर रहा हूँ मैं, उस टाइम पे आरबीआई के पास में और भी चीज़ें थी जिन लोग जिन चीज़ों को वो कवर कर सकता था। केवल इन्फ्लेशन ही नहीं था, इन्फ्लेशन के अलावा एम्प्लॉयमेंट जनरेशन भी था। मतलब मॉनेटरी पॉलिसी के लिए बहुत सारे इंडिकेटर्स थे, मल्टीपल इंडिकेटर्स अवेलेबल थे आरबीआई के पास में। तो आप देखोगे कि 2017 से 21 का डेटा देखो एक तो, और 2012 से 2016 के बीच का डेटा देखो, तो हमारे यहाँ पर इन्फ्लेशन की एक्सपेक्टेशन है ना वो तो रिड्यूस हो गई कि इन्फ्लेशन ज़्यादा नहीं जाएगी, क्योंकि आपने इन्फ्लेशन को ही टारगेट कर दिया ना कि जब हम 2012 से 2016 के बीच में हम जी रहे थे उस टाइम पे तो ये था कि भाई महंगाई 12 से 8 परसेंट, बारह से तेरह परसेंट के बीच में फ्लक्चुएट करेगी। अब हम ये बोल देते हैं कि 9 से 10 के बीच में जा रही है, बट ये जो गैप है ना एक्सपेक्टेशन और रियलिटी का, ये गैप आप ख़त्म नहीं कर रहे हो कि जितना एक्सपेक्ट कर रहे हैं एग्जैक्टली वो का वही रियलिटी में दिखे ना, तब तो बात भी बने, पर इस गैप को अभी भी ख़त्म नहीं किया जा चुका है, ये कन्वर्जेंस नहीं आई है अभी तक भी, ये आना ज़रूरी है। क्योंकि देखो अल्टीमेटली आप पॉलिसी फॉर्मुलेट करोगे तो एक्सपेक्टेशन बेसिस पे ही तो करोगे कि आने वाले टाइम पे क्या हो सकता है, इसलिए हम प्रिवेंटिव अप्रोच के लिए तैयार रहें। ठीक है, जब आपके पास में जो एक्सपेक्टेशन है वो ही अगर फॉल्स है तो आप कैसे इन चीज़ों को टारगेट कर सकते हो? This is the big deal. ये अपने आप को ध्यान रखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि आरबीआई का जो मल्टीपल इंडिकेटर्स का जो अप्रोच थी ना, वो आज से ज़्यादा इफेक्टिव थी। और ये तो बहुत बार कहा जा चुका है कि केवल इन्फ्लेशन टारगेटिंग से आप उसी के बेसिस पे आप एम्प्लॉयमेंट की भी बात कर रहे हो, उसी के बेसिस पे आप जीडीपी की भी बात कर रहे हो। कॉम्प्लेक्सिटीज़ को आप हटा नहीं सकते, क्योंकि पॉइंट ये निकल के आता है जब भी आप देखो कि एक जीडीपी, एक देश की पूरी इकोनॉमी होती है ना, बहुत कॉम्प्लेक्स सिस्टम पे बेस्ड होती है। उस कॉम्प्लेक्स सिस्टम को अगर आप देखोगे आज के टाइम पे, तो उस केस में आपने केवल एक मोनोटोनस कर दिया कि भाई इन्फ्लेशन टारगेट कर लो। अरे भाई इतनी बड़ी इंस्टीट्यूशन है, इतने बड़े एक्सपर्ट्स बैठ रहे हैं, उनको केवल इन्फ्लेशन को ही टारगेट करना है, जबकि कम बहुत सारे इश्यूज होते हैं लोगों का। अपन एक, मैं एक छोटी सी बात बताता हूँ आपको। आज नॉर्थ इंडिया में या फिर अपन कुछ रीजन की बात करें जहाँ पर ट्रेडिशनल या कल्चरली नॉनवेज खाना बिल्कुल ही बंद है कि भाई हम नहीं खाएंगे, तो एग्जैक्टली वो की वो चीज़ें क्या साउथ इंडिया में आप अप्लाई कर सकते हो? नहीं। वो की वो चीज़ नॉर्थ ईस्ट इंडिया में अप्लाई कर सकते हो? नहीं। अब काउ स्लॉटर्स की बात की जाती है, काउ स्लॉटर्स के लिए यूपी, राजस्थान, एमपी इस रीजन में तो बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड बातें हो रही है, जबकि कुछ आर्ग्यूमेंट्स ऐसे आते हैं एक्सपर्ट्स के कि भाई आप नॉर्थ ईस्ट में जाओ, वहाँ पर तो वो गाय को वैसे ही काट के खाते हैं, तो उनकी कल्चर अलग है। तो पॉइंट ये है कि कल्चरल इश्यूज, इमोशनल इश्यूज, ये जो चीज़ें हैं ना, आप इनको भी ध्यान में रखो। बात वही, इकोनॉमी सब कुछ नहीं है। आप एक चीज़, इन्फ्लेशन ही इकोनॉमी का सब कुछ नहीं है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, उन पर भी ध्यान देने की ज़रूरत है। आज एनबीएफसी सेक्टर भी है तो वो भी बहुत ज़्यादा परेशानियों का सामना कर रहा है, जॉब क्रिएट नहीं हो पा रही है। दूसरे सेक्टर में देख लो, मैन्युफैक्चरिंग की देख लो या फिर सर्विस सेक्टर देख लो, ये अब रिज्यूम हो रही है बट टाइम लगेगा इसमें। तो राइटर पॉइंट यही निकाल के लेके आ रहे हैं कि अभी जो बोला जा रहा है कि स्टैगफ्लेशन का सिचुएशन है कि भाई मार्केट के अंदर है ना महंगाई बहुत ज़्यादा है, पर भाई महंगाई तो सप्लाई साइड की वजह से, सप्लाई पूरी नहीं हो रही इसलिए महंगाई है। पर जिस दिन सप्लाई साइड पूरी एकदम प्रॉपरली काम करना शुरू कर देगी, उस दिन आपको पता पड़ेगा कि एक्चुअल में तो डिमांड बहुत कम है, रेट्स बहुत डाउन जाएगी, रिसेशन हो जाएगा, मंदी आ जाएगी, और लोगों के पास जॉब ही नहीं है तो वो मांग कहाँ से क्रिएट करेंगे। तो ये जो स्टैगफ्लेशन का जो टैग आ रहा है ना कि इन्फ्लेशन तो लगातार बढ़ती जा रही है, एम्प्लॉयमेंट घटता जा रहा है या अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ता जा रहा है, तो वो जो सिचुएशन है वो तो दिसंबर में आते आते क्लियर हो जाएगी आपकी कि इन्फ्लेशन कुछ ज़्यादा नहीं है, तो कुछ दिनों की बात है। ठीक है, तो यहाँ पर पॉइंट लास्ट में ये की चीज़ बोलते हैं कि आरबीआई को एक एक्टिव रोल प्ले करने के लिए कुछ और मेजर्स लेने की ज़रूरत है।
अभी आरबीआई अपनी तरफ से कोशिश भी कर रहा है कैसे जैसे करके कि मार्केट में लिक्विडिटी जो है वो लगातार बनी रहे, क्योंकि लोगों के पास में अभी क्या है, कहीं ना कहीं अनसर्टेनिटी का माहौल बना हुआ है। लोग अभी कुछ दिनों पहले एक न्यूज़ भी थी कि डीमोनेटाइजेशन के पहले जितना पैसा सर्कुलेशन में था ना, मनी करेंसी, उससे ज़्यादा करेंसी अब मार्केट में है। देखो आप, जबकि हमारा टारगेट क्या था डीमोनेटाइजेशन का, कि मार्केट में कम से कम पैसे का सर्कुलेशन हो, जिससे कि दो नंबर का पैसा ना बने। अब देख लो आप, जबकि मार्केट में फ्लो है ही नहीं, तो आरबीआई तो खुद एक डिलेमा में फंसा हुआ है कि मार्केट में पैसा पड़ा है उसके बावजूद कोई इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ नहीं हो रही। तो उसकी वजह क्या है, एक तो 41.35% को ही टारगेट कर रहा है। दूसरी वजह क्या हो जाएगी कि अनसर्टेनिटी का माहौल है, एम्प्लॉयमेंट नहीं है, लोग अपने जेबों में पैसे रख के बैठे हुए हैं कि पता नहीं आने वाले टाइम पे हमें जॉब मिलेगी भी या नहीं। और economy is all about confidence, confidence के अलावा कुछ नहीं है इकोनॉमी। जहाँ पर जिन इकोनॉमीज़ में कॉन्फिडेंस ज़्यादा है वो इकोनॉमीज़ देख लो रिवाइवल की तरफ बढ़ चुकी हैं, और हमारे यहाँ पर कंजर्वेटिव थॉट की तरफ वापस पहुँच गए हैं। पाँच सात साल पहले की सोच आना शुरू हो गई है, पैसा दबाओ, ओके, वो हमारे लिए कहीं ना कहीं हार्मफुल है। आरबीआई अपनी तरफ से बॉन्ड भी बहुत परचेज कर रहा है मार्केट से, खुद बॉन्ड वापस निकाल रहा है मार्केट में, कैसे भी लिक्विडिटी को इन्फ्यूज़ कर रहा है कि बहुत बढ़ाओ, मांग बढ़ाओ, पैसा घूमे बस, ठीक है। तो ये चीज़ें चलती रहती हैं। मेन पॉइंट इतना सही है। जो एम्बिट है आरबीआई का वो थोड़ा सा एक कन्फाइंड है, उसको थोड़ा और ब्रॉडन करने की ज़रूरत है। और ये जो अभी डर है इन्फ्लेशन का, ये ऐसा कुछ नहीं है, ये लॉन्ग टर्म में आप देखोगे तो आने वाले तीन चार महीने के बाद में इन्फ्लेशन तो डाउन आ जाएगी, सप्लाई जैसे ही अच्छे से होगी। डिमांड की प्रॉब्लम है सबसे बड़ी। तो दूसरा आप देखोगे इधर जो गैप है ना हमारे एक्सपेक्टेशन और रियल इन्फ्लेशन में, उस गैप को आप कवर करो। उस गैप को अगर अपन कवर नहीं करेंगे तो आप कैसे पॉलिसी को अच्छे से फॉर्मुलेट करोगे, कैसे उनको इम्प्लीमेंट करोगे। ओके, तो Discussion यहीं ख़त्म होता है। Thank you.